तो इस time Realme mobile phone users के साथ एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर मेरे Realme phone की डिस्प्ले पर देख रहे होंगे। अभी सुबह सुबह उठकर मैं अपने मोबाइल फोन में यूट्यूब को ओपन करने गया तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कंटिन्यू लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो ऐसे में मेरा realme का फोन ना ही नीचे गिरा ना ही पानी में गिरा, एकदम बढ़िया तरीके से न्यू फोन है, लेकिन ऑटोमेटिक से सुबह से मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो ऐसे में मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ, यूट्यूब पर किसी भी वीडियोस को प्ले करो तो कंटिन्यू आपको मेरे यहाँ पर यूट्यूब पर भी Display lining का इशू आ रहा है। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ, जैसे कि आप देखें फेसबुक को ओपन कर रहा हूँ तो कंटिन्यू यहाँ पर भी डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, अगर आपके पास भी एक realme कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन करो तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आए, चाहे किसी भी कलर की लाइनिंग का इशू क्यों ना हो, ग्रीन कलर की हो, ब्लैक कलर की हो, व्हाइट कलर की हो, ब्लैक कलर की लाइनिंग का इशू क्यों ना हो, तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने Display lining की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व करके बताने वाला हूँ। तो तीनों सेटिंग आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ठीक एक मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने Realme phone में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके Display lining की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर दिया। अब यहाँ पर आपको मेरे Realme phone की डिस्प्ले पर कोई भी लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। आपके सामने यहाँ पर फेसबुक ओपन करूंगा, जैसा कि आप देखें कोई भी आपको यहाँ पर लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर आपके सामने रिफ्रेश भी कर दूंगा, ये देखिए मैंने रिफ्रेश किया तो कोई भी आपको लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, आपके सामने यूट्यूब को ओपन करूंगा, आपके सामने ये रिफ्रेश किया तो कोई भी आपको लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो अभी से वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो होने वाली है Realme mobile phone users के लिए। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने Realme phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, R E S E T, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे, ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने Realme phone को रीसेट नहीं करना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आए। तो reset setting, reset all setting एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। अब जो भी आपने अपने Realme phone में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन और एक बार क्लिक करना है। ये आपके Realme phone की सेटिंग रीसेट हो रही है, बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट होगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने Realme phone में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसी सेटिंग्स ओपन करेंगे अगेन ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का बहुत सारे फीचर आएंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा ऐप्स का। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके Realme phone में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे आ जाना है। तो जैसे यहाँ पर मैं हल्का हल्का स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया मेरा सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसा कि आप देख रहे हैं ये आ गया शेयर इट के साथ ऊपर सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में बहुत सारे ऑप्शन होंगे, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको रेड कलर में नीचे क्लियर कैच के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है। अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने Realme phone में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग कौन सी ऐसी करनी है जिस सेटिंग्स को एनेबल करते ही तुरंत आपके मोबाइल फोन की Display lining की प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व होने वाली है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आपके मोबाइल फोन का ऑन ऑफ बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन है। तो रिस्टार्ट और रिबूट जो है एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। लास्ट सेटिंग आपको यही करनी, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आपको चार से पांच मिनट का वेट करना है। ठीक चार से पांच मिनट के अंदर अंदर आपके मोबाइल फोन की Display lining problem जो है ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगी। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप जो अपने Realme phone में Display lining की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.